दोस्तो 2018 जो है वो विवो के लिए काफी अच्छा साल रहा है मैं रिसर्च और डवलपमेंट के अगर बात करें तो काफी सारी इनोंने नए नए रिसर्च किया और नए नए डिजाइन ये लेके आए हैं अगर शुरुवात की बात करें तो सबसे पहले आए इनका V9 जिसके इन डिस्प्ले का फिंगर पेंट ये लेके आए अगर मैं बात करता हूँ अभी रिसेंटली लॉंच हुआ जो फोन था विवो का नेक्स जिसके अंदर पॉप आउट कैमरा था और अब वी 11 प्रो वी 11 प्रो के अंदर आपको मिलता है एक हेलो नॉच जिसका लुक काफी ब बड़ा डिस्प्ले मिलता है क्योंकि नॉच की वएसे जो और जो मैंने एस्पेक्ट रिशो बताया है उसके वएसे जो फोन है बड़ा होने के बावजूद हाथ में मतलए इतना बड़ा नहीं लगता है फुल HD डिस्प्ले आपको मिलेगा, सूपर एमिलेट डिस्प्ले है, 2.5D का कर्व ग्लास इसके अंदर मिलने वाला है आपको और बेजल जो है वो बिलकुल 1.76 mm मतलए बहुत ही कम इसके अंदर आपको बेजल मिलने वाली है Qualcomm Snapdragon 660 का संदर प्रोसेसर मिलेगा, जो की AI को सपोर्ट करता है, OctaCore ये प्रोसेसर है, 6GB की संदर आपको मिलेगी RAM और 64GB की संदर आपको मिलेगी Storage दो कलर इसके अंदर आपको option मिलेगी, एक Starry Night का option मिलेगा, दूसरा Dazzle Gold का मिलेगा, जो Starry Night के में बात करता हूँ, उसमें आपको लगबग Blue से Black की तरफ ही जाता है और Dazzle Gold आप देख सकते हैं बाकी अगर OS की बात करते हैं, तो इनका खुद का एक OneTouch OS जो 4.5 का version इसके अंदर मिलेगा, और Android की अगर बात करें तो Out of the Box आपको Oreo 8.1 मिलने वाला है Camera जो हमीशा से Vivo की खासियत रही है, front camera आपको 25MP का मिलेगा, जिसके अंदर आपको F2.0 का aperture मिलने वाला है और rear में आपको 2 cameras मिलेंगे, जिसमें एक आपका 12MP का होगा दूसरा आपका 5MP का, जो 12MP का camera है, वो आपको 1.8 के aperture के साथ मिलता है और जो 5MP का camera है, वो आपको 2.4 के aperture के साथ मिलता है बली portrait mode हो या bouquet mode हो, वैसे भी Vivo और OPPO के cameras काफी अच्छे माने जाते हैं तो definitely Vivo इसे अंदर काफी अच्छा perform करेगा flash के अगर बात करें दोस्तों तो वो rear में आपको मिलेगी front में काफी क्योंकि space कम है तो front में आपको flash नहीं मिलती है जो इसकी USB है दोस्तों वो है in display fingerprint और अब क्यारी काफी इन्होंने improve किया है और अगर बात करते हैं तो fast charging का support इसके अंदर मिल जाता है हाला कि जो micro USB है वो 2.0 है दोस्तों अगर cons की मैं बात करता हूँ क्योंकि मैं हमेशा ही आपको अपने videos के अंदर बताता हूँ हर एक phone चाहे वो कितना भी अच्छा हो उसके pros and cons दोनों ही होते है no phone is perfect in this world तो cons के अगर बात करो तो इसके अंदर आपको LED notification light नहीं मिलती है साथ ही आपको NFC का support इसके अंदर नहीं मिलता है जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ USB जो है वो 2.0 है हाला कि fast charging का support आपको इसके अंदर मिलेगा एक आपको protective जो है वो आपको इसके साथ guard मिल जाएगा इसके अंदर और देखने वाली बात यह है दोस्तों कि जो phone के अंदर processor है वो ultimately snapdragon 660 है तो अगर आप PUBG game खेलते हैं तो उसको भी आप HD mode में अच्छे से आपको खेल पाएंगे और वीडियो की अगर मैं बात करता हूँ तो वीडियो क्वालिटी काफी अच्छे है मतलि Super AMOLED डिस्प्ले है फुल HD इसका आपको स्क्रीन मतलि 1080 का आपको डिस्प्ले मिलने वाला है तो स्क्रीन क्वालिटी तो काफी बहतर है कैमरा हमेशा से ही वीडियो की USB रहा है तो कैमरा क्वालिटी भी सुपब होने वाली है फोन काफी प्रीमियम लुक पे है और सबसे अच्छी बात जो है उसकी प्राइजिंग अगर मैं बात करता हूँ कि 25,990 रुपे के अंदर ये फोन लाउंच हुआ है इन डिस्प्ले bit फिंगर प्रिंट्ट आपको किसी और फोन के अंदर नहीं मिलता तो प्रीमियम लुक आपको मिल रहा है अपको device के अंदर super em irregular display मिल रहा है और battery backup भी काफी अच्छा है तो ऐसे में देखा जाये तो fast charging की support के साथ ये डिवाइस काफी ऑच्छी है justify कर रहा है और लगबगर आपको value for money मिल जाएगी camera की अगर बात करते हैं overall अगर अगर package की बात करते हैं तो यह काफी अच्छा phone है और मेरा personally ऐसा मानना है कि अपकी बार यह Vivo का जो phone है V11 Pro definitely इसकी sale काफी अच्छे होने वाली है और अच्छी बात यह है कि festive season आ रहा है तो अच्छा ही stock बना के रखते हैं मेरी अगर review के आप बात करें तो मेरी तरफ से इसको एक thumbs up मिलता है definitely आप इस phone के लिए जा सकते है look and feel की बात करें या performance की बात करें दोनों भी आपको नहराश नहीं करेगा दोस्तों यह था मेरा बिल्कु अलनबायस्ट एक opinions phone के बारे में हा जरूर ऐसा होने वाला है कि आने वाला टाइम में OPPO और Vivo दोनों ही phones के अंदर snapdragon का processor आएगा और किस विए से बिखते हैं यह भी मैंने अच्छी तरके से बताया था अगर आपको डिटेल में वो वीडियो देखना है थोड़ासा वो लंबा वीडियो बन गया सा दोस्तों मैं उपर आई बटन के अंदर उसका link दे रहा हूँ आप जाके उस वीडियो को जरूर देख सकते हैं बाकी यह वीडियो मैं अभी समाप्त करता हूँ एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया कि एक बहुत ही amazing सा मैंने fact देखा है अपने YouTube चानल का कि 99% जो लोग हैं जो मे वीडियो पर एक like तो बनता है मैं आपसे मिलता हूँ जल्दी ही next वीडियो के अंदर